हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि आपके पार्टनर का नाइट थॉट्स क्या है, आपके लिए आपके पार्टनर का नाइट थॉट्स क्या है, क्या फील कर रहे हैं, क्या चल रहा है। जो लोग नो कांटेक्ट में हैं उन लोगों से बात कर रही हूं मैं, तो जो लोग नो कांटेक्ट में हैं वही देखिएगा कि आपके पार्टनर का नाइट थॉट्स क्या है, आपको लेकर उनकी फीलिंग्स क्या है, आपको लेकर वो क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं आपके पार्टनर। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें डियर। ये एक जनरल कलेक्टिव timeless reading है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिए, बाकी को स्किप कर दीजिए। ओके डियर, तो यहाँ कुछ कार्ड्स आए हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर आया है किंग ऑफ कप्स, तो किंग ऑफ कप्स की एनर्जी है डियर। यहाँ पर कोई third party situation है या कोई ऐसी तीसरी स्थिति आ गई है जिसमें आप दोनों के बीच में नो कांटेक्ट है। पर डियर मैं आपको हंड्रेड परसेंट बता दूं, यहाँ पर जस्टिस आया है और आप में से या आपका पार्टनर कोई तो है जो जस्टिस की उम्मीद कर रहा है। शायद किसी ने कुछ तो बेवकूफ़ियां कर ली है, कुछ तो ऐसा एक्शन ले लिया है जिसके कारण ये रिश्ता जो है कहीं ना कहीं ऐसा हो गया है कि इसमें जस्टिस की जरूरत है। और क्या आ रहा है, प्लीज यूनिवर्स गाइड करें। ओके डियर, यहाँ पर टू कार्ड्स आए हैं, स्ट्रेंथ का कार्ड है और ये आई है मेरे व्यूअर्स की एनर्जी क्वीन ऑफ कप्स। तो डियर क्वीन ऑफ कप्स की भी एनर्जी आई है, चलिए ले लिया है। साइन मैं आपको बता देती हूँ डियर, यहाँ पर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस और डियर यहाँ पर है Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius. और क्या है आपके पार्टनर के थॉट्स क्या है, नाइट थॉट्स क्या है आपके पार्टनर के। ये तो इसी एनर्जी में रहते हैं, है ना। इनको क्या है आपके पार्टनर के थॉट्स, क्या है आपके पार्टनर के नाइट थॉट्स। तो यहाँ पर है page of five of swords का कार्ड है। देखिए यहाँ पर किसी बात को लेकर तो कुछ तो हुआ है डियर, कुछ तो हुआ है। मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ, आप एनर्जी को देखिए, फाइव ऑफ वन, झगड़ा भी हुआ है डियर, ये लीजिए डेविल की एनर्जी है बॉटम से, तो झगड़ा भी हुआ है और झगड़ा किसी बात को लेकर हुआ है, क्योंकि यहाँ पर डेविल बता रहा है ये रिश्ता जो है किसी बात को लेकर बिगड़ा है। कोई तो बात आप दोनों के रिश्ते के बीच में हुई है, किसी ऐसी कम्युनिकेशन पर ये रिश्ता जो है नो कांटेक्ट में आया है, या तो आपकी तरफ से बात खराब हुई है या फिर आपके पार्टनर की तरफ से। पर डियर जहां से भी हुआ है ये रिश्ता नो कांटेक्ट में आया है। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये रिश्ते में नो कांटेक्ट situation जो आई है इसकी वजह इसकी वजह कहीं ना कहीं आप दोनों ही हैं। तो डियर हो सकता है एनर्जी वाइस वर्सा हो, आप हो या फिर आपके पार्टनर हो। पर डियर आपके पार्टनर क्या सोच रहे थे, उनका नाइट थॉट क्या है, इमोशनली और अट्रैक्शन दोनों चीजें इस पार्टनर को बहुत ज्यादा हो रही थी। कहीं ना कहीं पूरी रात आपके पार्टनर इमोशनल हो रहे थे आपको लेकर, और डियर इमोशंस के साथ साथ उनको ऐसा भी लग रहा था, क्योंकि आप देखिए किंग ऑफ कप्स है और डियर वहां से क्वीन ऑफ कप्स है, तो ये दोनों कार्ड्स कुछ ऐसा बता रहे हैं कि यहाँ पर ये किंग जो है इनसे रहा नहीं जा रहा था अपनी क्वीन को देखे बगैर, और डियर ये क्वीन जो है इनको भी नहीं रहा जा रहा था अपने किंग को देखे बगैर। तो डियर कल रात तो आपके पार्टनर बहुत कुछ, देखिए ना कितनी प्यारी सी जोड़ी है आप दोनों की। अगर आप दोनों इस तरह से, मुझे इस तरह की एनर्जी दिख रही है, आपका पार्टनर जो है कितना इमोशंस में बैठा हुआ है, अपना कप लेकर बैठे हुए हैं और अपना कप जो है कहीं ना कहीं आपको ऑफर करना चाहते हैं, और आप बिल्कुल रेडी खड़ी हैं कहीं ना कहीं, या रेडी खड़े हैं कि उनको ये कप दे दें आप। आप तो बिल्कुल आपके दिल में जो है ना एकदम जज्बात, यहाँ पर आपकी फीलिंग मुझे दिख रही है कि आप बिल्कुल एक्सेप्ट करना चाहते हैं कि लाइए लाइए आपका कप दीजिए। तो यहाँ पर वो एनर्जी दिख रही है। तो ये पार्टनर जो है कल रात आपको लेकर बहुत ड्रीम्स देख रहे थे कि आप उनकी लाइफ में आई हैं और आप उनको प्रपोज कर रही हैं, आप उनको कोई कप ऑफर कर रही हैं और वो आपको अपना कप दे रहे हैं, और दोनों ही एक दूसरे का लव जो है वो कहीं ना कहीं एक्सेप्ट करना चाह रहे हैं। और डियर आपके पार्टनर जो हैं बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट भी हो रहे थे आपके लिए। हो सकता है कि अभी आपकी जो एनर्जी है, जो आपका ऑरा है, वो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को अपनी ओर खींच रहा था, इसीलिए आपके पार्टनर जो है ना बहुत ज़्यादा कल रात आपकी तरफ एक खिंचाव महसूस कर रहे थे, एक ऐसा उनकी एनर्जी हो रही थी जिसमें वो पार्टनर जो है आपको कहीं ना कहीं कोई गिफ्ट देना चाह रहे थे। किसी तरह का कोई प्रपोजल हो सकता है, किसी तरह का कोई सरप्राइज हो सकता है डियर। तो ये कल रात आपके लिए ये भी सोच रहे थे इनके लास्ट नाइट थॉट में कि ये आपको कोई सरप्राइज दें। हो सकता है कि इन्होंने कुछ प्लानिंग करी है शादी से रिलेटेड, या फिर कोई ऐसी बात यहाँ पर दिख रही है, क्योंकि ये इमोशंस भरा जो कप आया है ना, और बॉटम के एनर्जी से यहाँ पर जो डेविल आया है, आप दोनों के रिश्ते के बीच में ये जो टॉक्सिक रिलेशन जो हो गया है, बात नहीं कर रहे हो, दर्द भरी दर्द में आप भी हो, आपका पार्टनर भी है। ठीक है, मैं पहले ही बता दूं, इंतजार कर रहे हो कि आपका पार्टनर जो है वो पहल करे और आप चाह रहे हो कि आप पहल करो। तो यहाँ पर दोनों ही है ना कल रात बहुत कुछ सोच रहे थे डियर। आपके दिल में भी अपने पार्टनर को लेकर बहुत सारी फीलिंग्स जाग रही थी और आपका मन है ना कभी-कभी पता नहीं आप क्या-क्या सोचते हो, आप ऐसा सोचने लगते हो कि वो पार्टनर के बारे में दिन रात आप कभी-कभी सोच लेते हो और रात को होते होते आप अपना मोबाइल खोल के जरूर देखते हो कि ये पार्टनर online आया है या नहीं आया है, या जब आप देखते होंगे तो आपका उनका बंद करना होगा मोबाइल को और आपका खोलना होता होगा। तो यहाँ पर 10 मिनट 5 मिनट का ही फर्क होता होगा, काश मैं पहले खोल लेती तो शायद मैं उसे online देख पाती, ये मन में कहीं ना कहीं ख्याल आता है आपके। तो ये एनर्जी मुझे फील हुई थी डियर। तो कोई तो सोचता है कि अरे यार अभी तो एक्टिव था, काश अगर मैं 10 मिनट पहले खोल लेती ना तो ये मुझको देख पाता कि यार मैं भी online हूँ, शायद ये मुझसे मैसेज कर पाता या मुझे मैसेज कर देती।
तो ऐसी कुछ फीलिंग्स आप में से किसी के दिल में आती है डियर, तो वो भी मुझे यहाँ लग रही है। और यहाँ पर ये दिख रहा है कि ये पार्टनर कल रात आपके साथ में आपके साथ में जस्टिस करने के बारे में भी सोच रहे थे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर किसी बात को लेकर आप दोनों के रिश्ते में बहुत ज्यादा ऐसा लग रहा है वेट हुआ है, वेट करा दिया आपके पार्टनर ने, इंतजार करा दिया। हो सकता है कि आप इस प्रपोजल का इंतजार कर रहे थे जो ये सपने में सोच रहे हैं, और आपने इनसे कोई सरप्राइज मांगा था, आपने इनसे कोई गिफ्ट मांगा था, पर ये पार्टनर आपको वो गिफ्ट नहीं दे पाए, पर ये पार्टनर आपको वो सरप्राइज नहीं दे पाए जो इन्हें देना था, उसमें इन्होंने आपको वेट कराया है। और उस बात को लेकर मैं आपको बता दूं, आप दोनों के बीच में कोई तीसरा इंसान बहुत ज्यादा दखल अंदाजी कर गया, बहुत ज्यादा कुछ ऐसी बातें बोल गया कि जहां पर आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा कि आपके पार्टनर ने इतना हक उस इंसान को कैसे दिया। एनर्जी वाइस वर्सा हो सकती है, या फिर आपने किसी को इतना हक दे दिया कि वो आपकी लाइफ में इंटरफेयर कर सके, बोल सके। और डियर बस यही बातें कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को बुरी लग गई और आप दोनों के बीच में फाइट हुआ है। किसी बात को लेकर, किसी भी सिचुएशन को लेकर, हो सकता है आपके फ्रेंड्स को लेकर, आपकी फैमिली को लेकर, किसी के लेकर तो यहाँ पर फाइट हुई है, ठीक है। बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़े वाला माहौल या ब्रेकअप वाला माहौल बन गया था। पर डियर अभी आपके पार्टनर जो है नाइट में आपको लेकर इमोशनली फील कर रहे हैं और ये पार्टनर जो हैं ऐसा भी सोच रहे हैं कि अब इनको यहाँ से कहीं आपकी तरफ मुड़ जाना चाहिए, नहीं तो यहाँ पे उनको स्ट्रेंथ की कमी हो रही है। यहाँ पर ये भी देखिए आप कि यहाँ पर आपके पार्टनर अपनी स्ट्रेंथ में जो उनके अंदर कमी थी ना, जो पावर की कमी थी, वो कहीं ना कहीं इकट्ठा कर रहे हैं, क्योंकि शायद इस पार्टनर के अंदर अभी हिम्मत बहुत कम बची है कि ये आपसे किसी तरह का कोई कमिटमेंट आपको दे सकें, क्योंकि जब वक्त था तब इस पार्टनर ने आपको कमिटमेंट नहीं दिया और अब जब वक्त निकल गया है, इंतजार की घड़ियां बीत गई है, तब ये पार्टनर आपके साथ में जस्टिस करने के बारे में सोच रहे हैं, तब ये पार्टनर आपको न्याय देने के बारे में सोच रहे हैं डियर। तो कल रात आपके पार्टनर बहुत कुछ सोच रहे थे, इमोशनली डीप फीलिंग्स थी डियर इस पार्टनर की, अपनी डीप फीलिंग्स में बहुत ज़्यादा खोए थे, कहीं ना कहीं आपके प्यार से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो रहे थे, आपके लव से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो रहे थे। ये पार्टनर आपकी केयर, आपका लव, आपका वो पल याद किया जा रहा था जिस पल में आपने इस पार्टनर को बहुत ज़्यादा इमोशनली इनके हार्ट को टच किया था। तो यहाँ पर ये पार्टनर बहुत मिस कर रहे हैं आपकी वो फीलिंग्स को, वो केयर को, वो लव को। और डियर ये पार्टनर अपनी गलती के बारे में सोच रहे हैं और आपके लिए बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं, आपकी तरफ एक झुकाव हो रहा है इस पार्टनर का। जिस भी कारण से इस पार्टनर ने कुछ गलतियां कर दी थी, कुछ डिसीजन गलत ले लिया था, तो डियर अब ये पार्टनर जो हैं, अब ये आपको क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी में देखते हैं और इनको लग रहा है कि आप जो हैं कहीं ना कहीं क्वीन ऑफ कप्स बन चुके हो, जो बहुत ही स्ट्रांग होता है। देख रहे हैं ना आप, आपके दिल जो है, आपका दिल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कॉर्नर होता है, उसमें एक ऐसा जिसमें आपके पार्टनर अपने लिए जगह ढूंढ रहे हैं। तो यहाँ पर मनाना भी चाहते हैं, रूठना मनाना, यानी ये पार्टनर है ना ड्रीम्स देख रहे थे नाइट में आपके लिए कि मैं अपने पार्टनर को इस तरह से मना लूँगा, अगर वो रूठा है तो मना लूँगा या फिर उनको प्यार इस तरह से दूंगा, तो यहाँ पर सब कुछ ऑफर दूंगा। तो यहाँ पर बहुत कुछ सोचा गया है आपके पार्टनर की तरफ से, आपको लेकर, आपके लिए लव सोचा गया है, आपके लिए फीलिंग्स देखी गई है, डीप इमोशंस इनके हो रहे हैं, अपना कप जो है आपको देना चाहते हैं, अपना लव जो है एक्सप्रेस करना चाहते हैं। तो नाइट थॉट में तो डियर आप ही आप छाए थे, पर एक बात बहुत यहाँ पर ऐसी लग रही है कि ये पार्टनर अगर आपसे बात कर रहे हैं तो यहाँ पर वो तो ठीक है, अगर आपसे ये बातें नहीं कर रहे हैं तो डियर ये पार्टनर आपसे किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा क्लियरिटी मांगने वाले हैं, किसी बात को लेकर बहुत झगड़ा करने वाले हैं, क्योंकि इनकी एनर्जी में दिख रहा है कि इनको ऐसा लग रहा है कि आप जस्टिस नहीं करते हो, आप इनके साथ में लॉयल नहीं हो, आप जो हो इनकी तरफ देखना नहीं चाहते हो, क्योंकि आजकल आप third party की तरफ देख रहे हो। तो यहाँ पर आपके पार्टनर की निगाहों में कोई तो ऐसी third party दिख रही है जिसके कारण ये पार्टनर आप पर भी कुछ ना कुछ डाउट कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ें हो सकती है कुछ लोगों के लिए, हर बात हर किसी से रेजोनेट करे डियर, ये जरूरी नहीं है, पर डियर ये पार्टनर के दिल में इमोशंस बहुत जाग रहे हैं आपके लिए, लव भी है, फीलिंग्स भी है और आपसे ये प्यार भी करते हैं, अपने डीप इमोशंस को दबा दबा के रख रहे हैं। और डियर ये अब रिस्क लेना चाहते हैं, ये अब अपनी एनर्जी में आगे बढ़ना चाहते हैं, अपने प्यार की तरफ बढ़ना चाहते हैं, अपने इमोशंस आपसे शेयर करना चाहते हैं, आपको सॉलिड कमिटमेंट देना चाहते हैं। और तो और डियर ये पार्टनर थोड़े से डाउट जो हैं उनको भी क्लियर करेंगे। मैं बार बार बोल रही हूँ, इनको कुछ डाउट है तो ये डाउट को क्लियर करेंगे आपसे, तो वो चीज़ें यहाँ पर हो सकती है। ओके, तो कल रात आपके पार्टनर तो आपके लिए बहुत इमोशनल हो रहे थे, बहुत सारी फीलिंग्स थी और इस रिश्ते के बारे में सोच रहे थे, जिसके कारण इस रिश्ते में इतनी दरार आ गई थी, ये रिश्ता जो है टॉक्सिक हो गया था, तो उस बारे में भी बहुत कुछ सोच रहे थे आपके partner. Okay dear, I hope आप लोगों को रीडिंग अच्छा लगा होगा। रीडिंग अच्छा लगा है तो डियर लाइक कर दीजिएगा और फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत thank you दिल से डियर। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए हैप्पी।